Hello students, I am doctor Vinod Kamble. अब हम लोग देखने वाले हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिटेलर। तो रिटेलर को बेसिकली दो पार्ट्स में डिवाइड किया रहता है, एक होते हैं Itinerant Retailers और दूसरा होता है फिक्स शॉप Retailers. सो ये क्वेश्चन जो काफी लेंदी है, इसके लिए मैंने इसको चार पार्ट्स में डिवाइड किया है ये वीडियो को, जिसमें फर्स्ट पार्ट के अंदर मैं आप लोगों को Itinerant Retailers क्या होते हैं और उनके अलग-अलग टाइप्स बताऊँगा। दूसरे पार्ट के अंदर फिक्स शॉप Retailers के अंदर small scale fix shop Retailers के बारे में आप लोगों को बताऊँगा। Then मेरा थर्ड जो वीडियो रहेगा वो रहेगा डिपार्टमेंटल स्टोर और सुपरमार्केट उसके बारे में, और फोर्थ जो रहेगा वो chain store, one price shop और मॉल्स इसके बारे में रहेगा। Because ये क्वेश्चन थोड़े लेंदी है तो अगेन इसको मैंने क्या किया है दो वीडियोस में डिवाइड किया, तो ऐसे टोटल चार वीडियो बनेंगे ये क्वेश्चन के। इस वीडियो के अंदर हम लोग फर्स्ट पार्ट देखने जा रहे हैं Itinerant Retailers और उनके अलग-अलग टाइप्स। Now Itinerant Retailers क्या होते हैं? तो Itinerant Retailers वो होते हैं जिनका कोई भी फिक्स प्लेस नहीं होता है बिजनेस का, या उनका कोई फिक्स ऐसा शॉप नहीं होता है जहां पे वो लोग अपना बिजनेस कंडक्ट करते हैं या जहां पे वो लोग अपनी सेलिंग एक्टिविटी करते हैं। ये लोग हमेशा एक जगह से दूसरी जगह पे घूमते रहते हैं और वो घूमते रहते हैं या अपनी जगह को चेंज करते रहते हैं, इसके लिए इनको Itinerant Retailers बोलते हैं। सुनो, सो जिन रिटेलर्स का फिक्स प्लेस या फिक्स शॉप नहीं होता है बिजनेस का, वो लोग अलग-अलग जगह पे घूम घूम के अपना बिजनेस करते हैं, उनको हम लोग बोलते हैं Itinerant Retailers. अभी कौन से कौन से टाइप के Itinerant Retailers होते हैं? तो सबसे पहले है हॉकर्स। ना हॉकर्स का मतलब इसमें जो एच ए डब्ल्यू के है, हॉक, हॉक का मतलब क्या होता है? जोर जोर से चिल्लाना। सो कुछ रिटेलर जो होते हैं वो लोग क्या करते हैं, हैंड कार्ट के ऊपर, मतलब हाथ गाड़ी के ऊपर क्या करते हैं, गुड्स को अपने रखते हैं और वो एक एरिया से दूसरे एरिया में या एक जगह से दूसरी जगह में गुड्स का नाम जो होता है वो चिल्लाते हुए और प्राइस को चिल्लाते हुए वो लोग क्या करते हैं, गली गली में घूमते हैं और वो गुड्स को बेचते रहते हैं। इसके लिए इनको हॉकर्स बोला जाता है। ओके, इनको बहुत ही कम कैपिटल लगता है because कोई जगह खरीदने की जरूरत नहीं है और इनके पास जो गुड्स भी होते हैं वो इतने अच्छे क्वालिटी के नहीं होते हैं। ओके, सो इसके लिए इनको ज्यादा कैपिटल इन्वेस्टमेंट की जरूरत नहीं है, ना कोई रेंट पे करना है, ना कोई लाइट बिल भरना है, तो ऑब्वियसली इनको कैपिटल कम लगता है और ये लोग इजीली अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं। ओके, कौन से टाइप के गुड्स ये लोग बेचते हैं? तो जनरली जो वेजिटेबल्स होते हैं, फ्रूट्स होते हैं, या घर की कोई भी चीजें छोटी मोटी जो होती है प्लास्टिक की वगैरह वो सब बेचते हैं, बैंगल्स या फिर क्लिप्स वगैरह जो होते हैं, ओके, खिलौने वगैरह होते हैं, तो ये इस टाइप के गुड्स जो होते हैं ये हॉकर्स लोग बेचते हैं। ओके, सो जो लोग हैंड कार्ट के ऊपर गुड्स लेके जोर जोर से गुड्स का नाम अनाउंस करके गली गली में घूमते हैं या एक एरिया में से दूसरे एरिया में घूमते रहते हैं, उनको हॉकर्स बोलते हैं।
ना दूसरा है Itinerant Retailer, वो है पेडलर। ना पेडलर्स वो होते हैं जो लोग सर के ऊपर या फिर कंधे के ऊपर, बैक के ऊपर क्या करते हैं, अपना जो कंटेनर होता है या बास्केट होता है वो कैरी करते हैं और एक जगह से दूसरी जगह पे घूमते रहते हैं गुड्स को बेचने के लिए, उनको पेडलर्स बोला जाता है। ओके, अगेन ये लोग क्या करते हैं, जो लो क्वालिटी के डे टू डे यूज वाले प्रोडक्ट होते हैं वो बेचते हैं, जैसे कि वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, फिश या यूटेंसिल मतलब बर्तन वगैरह या सोप वगैरह, ऐसे कोई घर के आर्टिकल्स वगैरह होते हैं, ये सब चीजें ये लोग क्या करते हैं, सर के ऊपर या पीठ के ऊपर बास्केट में लेके उसको सब जगह पे घूमते हैं, इनको पेडलर्स बोलते हैं। सो हॉकर्स और पेडलर में बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं होता है। हॉकर्स जो होते हैं वो लोग क्या करते हैं, चिल्लाते हुए और हैंड कार्ट के ऊपर गुड्स लेके यहाँ वहाँ घूमते हैं, और पेडलर जो होते हैं वो सर के ऊपर या बैक के ऊपर कंटेनर में गुड्स लेके यहाँ वहाँ घूमते रहते हैं। ओके, थर्ड वाला है स्ट्रीट ट्रेडर्स। Now street का मतलब होता है रास्ता और ट्रेडर मतलब क्या होता है, बेचने वाले। सो, जो लोग रास्ते पे ऐसे शॉप लगा के बेचते, गुड्स को बेचते हैं उनको स्ट्रीट ट्रेडर बोलते हैं। मतलब जो फुटपाथ्स वगैरह होते हैं, जो बिजी एरियाज होते हैं, बिजी एरिया मतलब जैसे कोई भी हाईवे वगैरह हो गया या कोई भी मार्केट प्लेस वगैरह हो गया या कोई रेलवे स्टेशन का रोड है, ओके, बस स्टॉप वगैरह है, जहाँ पे क्या होता है लोग बहुत आते जाते हैं, ऐसे बिजी स्ट्रीट के ऊपर ये लोग क्या करते हैं, फुटपाथ पे बैठते हैं और वहां पे ये लोग गुड्स बेचते हैं। ओके, तो बस स्टॉप वगैरह, रेलवे स्टेशन, स्कूल, कॉलेजेस के आसपास में काफी सारे लोग आते हैं, तो वहां पे ये लोग अपना ठेला लगाते हैं। ये लोग कौन सी चीजें बेचते हैं, तो हैंडबैग जो होती है अपनी वो बेचते हैं, रेडीमेड गारमेंट कपड़े वगैरह बेचते हैं, खिलौने जो होते हैं या इलेक्ट्रॉनिक गुड्स वगैरह होते हैं, वेजिटेबल्स होते हैं, तो ये टाइप के गुड्स ये लोग बेचते हैं। और ये लोग क्या करते हैं, अपना जो प्लेस होता है वो ज्यादा चेंज नहीं करते हैं। अगर सपोज उनको कोई वहां से भगाएगा तो ही वो लोग वहां से जाते हैं, अदरवाइज वो लोग क्या करते हैं, वहां पे बैठ के अपने गुड्स बेचते रहते हैं। अगर उनको वहां पे अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिला तो वो लोग वहां से उठ के कहीं और चले जाएंगे। ओके, नेक्स्ट वाला है cheap jack. Okay, now cheap jack जो होते हैं इसमें और स्ट्रीट ट्रेडर्स में थोड़ा सा फर्क ये होता है, चीप जैक भी रास्ते पे बैठ के गुड्स बेचते हैं, पर चीप जैक का कैसा होता है, वो लोग एक एरिया में बैठेंगे, फिर वहां का वो लोग लोगों का रिस्पॉन्स देखेंगे, अगर कस्टमर अच्छे खासे आते हैं, गुड्स बेचते हैं, तो वो लोग वहीं पे बैठ के गुड्स को बेचेंगे। पर अगर सपोज उनको वहां पे अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिलता है, वहां पे कस्टमर्स नहीं आते, तो वो लोग क्या करते हैं, वहां से उठ के दूसरे और जगह पे चले जाते हैं। सो टेम्पररीली उन लोग क्या करते हैं, शॉप को सेटअप करते हैं एक पर्टिकुलर प्लेस में, वहां पे लोगों का रिस्पॉन्स देखते हैं, वहां पे अच्छा रिस्पॉन्स नहीं आया तो वो लोग क्या करते हैं, वहां से अपनी जगह चेंज करके दूसरी जगह पे चले जाते हैं। उनको चीप जैक बोलते हैं। ओके, सो चीप जैक अपनी जगह फ्रिक्वेंटली चेंज करते रहते हैं और स्ट्रीट ट्रेडर जो होते हैं वो थोड़ा सा क्या होता है, वहां से अपनी जगह ज्यादा चेंज करते नहीं है। ये दोनों में बेसिक डिफरेंस है। अभी ये लोग कौन से टाइप के गुड्स बेचते हैं, तो कटलरी मतलब चक्कू वगैरह जो होती है, ऐसे शार्प चीजें जो होती है वो बेचते हैं, क्रॉकरी, कांच की चीजें, सॉक्स, हाउस होल्ड आर्टिकल्स वगैरह, या मोबाइल के जो कवर वगैरह होते हैं, एयरफोन वगैरह होते हैं, फ्लावर्स वगैरह होते हैं, कपड़े, बहुत सारे टाइप के गुड्स ये लोग भी बेचते हैं। पर गुड्स की क्वालिटी जो होती है वो इतनी अच्छी होती नहीं है।
और फिफ्थ वाला है मार्केट ट्रेडर्स। ना मार्केट ट्रेडर आपको पता है कि कुछ एरियाज ऐसे होते हैं जहाँ पे वीकली बाजार लगता है, हफ्ते का बाजार लगता है। स्पेशली आप लोग गाँव एरिया में जाते हो तो गाँव एरिया में कैसे होता है, हफ्ते का बाजार लगता है। वो बाजार में जो अपना शॉप सेटअप करते हैं उनको मार्केट ट्रेडर्स बोला जाता है। ओके, तो ये लोग क्या करते हैं, इन लोगों का हफ्ते का एक फिक्स डे होता है, वो गाँव में जाके या वो जगह पे जाके ये लोग अपना जो स्टॉल होता है वो सेटअप करते हैं, वहां पे ये लोग गुड्स अपने बेचते हैं। ओके, और ये लोग कौन से टाइप के गुड्स बेचते हैं, तो अगेन वेजिटेबल्स या दाल वगैरह जिसको पल्स बोलते हैं, फ्रूट्स वगैरह, टॉयज वगैरह, स्पाइसेस, रेडीमेड गारमेंट या जो घर के बर्तन वगैरह होते हैं। ओके, ये सारे टाइप के गुड्स ये लोग बेचते हैं और इसी को हम लोग वीकली मार्केट भी बोलते हैं। वीकली मार्केट का मतलब क्या होता है, हफ्ते का बाजार। ओके, तो शहरों के अंदर भी कुछ कुछ एरियाज में ऐसे मार्केट ट्रेडर्स होते हैं, इवन गांव में ये बहुत ज्यादा कॉमन होता है। ओके, तो ये सबको हम लोग ने देखा कि इन लोगों की फिक्स जगह नहीं है या फिक्स ऐसा शॉप टाइप नहीं है। ये लोग क्या करते हैं, जहां पे जगह मिलती है वहां पे बैठ के अपने गुड्स को बेचते हैं या घूम घूम के गुड्स को बेचते हैं। इसके लिए इन लोगों को Itinerant Retailers बोलते हैं। ओके, सो ये हमारा एक पार्ट हो गया जिसको Itinerant Retailers बोलते हैं। ये मेरे यूआरएल से जहां से मैंने इमेजेस ली हुई है। Thank you students, please do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel and also recommend my channel to your friends. We will meet in the next video.